सब्सक्राइब न्यक्राइब। बushkarm, मेरा नाम्कीत कुमार्दिवगंगन है प dejar कम आंप के बीच में आए हूं अपने चैनल के साथ में एपनें पहले वीडियो के साथ में आप सब्सक्राइबीआब करता है है बुजनेस के मैं सिखेंगे माँस का सिया फिर इंडस्ट्री को लगाता है ये किस 로 curum चाहिए वो किसी भी दम पर पे हो या फिर आप लोन की तैसलिटी वगरा के बारे में हम इस सम्भी जानकारी को देंगे साथी साथ हम लाइब इंटरेक्शन करवाएंगे C.A. से, बैंक मेनजर से, उद्यमी से, MSME सेक्टर से, खादिग्राम उद्यों के इन सभी के कॉंसलर से हम आपकी लाइब इंटरेक्शन करवाएंगे वो आपको किसी भी बिजनेस या पी इंटरष्टि को स्टार्ट करने से, करने को लेकर की चीजों को समझाएंगे अगर आपके पास में कैपिटल नहीं है तो लोन की वैवस्था, सबसीडी से, सबी चीजों के बारे में में समझाएंगगे साती साथ हम अपने इस चैनल पर बिजनेस को प्रमोट करेंगे, इंडरस्ट्रियस को प्रमोट करेंगे, स्टार्ट अप्स को प्रमोट करेंगे, ये चैनल के माद्यम से अगर आप एक वैपारी या पर एक दुकानदार है, या पिर आप एक होलसेलर है, या पिर डिस्टिब् के ना कहने तक है आपका बात करेंगे अगे पर आपके पास में अच्छी स्कील है आपके पास में रिपीट कस्टमर है आपके बिजनस का अच्छी फाइनस है और आप तभी आपके business का expense होगा, तभी आपके business का growth होगा, आपका sales revenue अच्छा है, तब आपके business का growth होगा, तो ये सबी चीजों के बारे में हम आगे आने वाले videos में बात करेंगे, और साथ हम different kind of business model के बारे में बात करेंगे, क्या होता है एक industry, कैसे हम step by step एक startup को खड़ा कर स है कैसे हम B2B, business to business, D2B to C business to customer, कैसे हम direct to customer कर सकते हैं, कैसे हम most profitable business बना सकते है, कैसे more scalable business करना बना सकते है, service model manufacturing model इन सबी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, business 25,000 से लेक एक लाग तक का business, एक लाग से लेके 5 लाग टकी बिजनेस, 5 लाग से लेके 10 लाग, 10 से 20, 20 से 25 से एक करोड तक की बिजनेस, हम कैसे different kind of model बिजनेस का हमको build कर सकते हैं, उसके बारे में हम आगे जानकारी को लेंगे, कि हम साथ इसाथ बिजनेस विद टेकनलोजी की भी बात करते हैं, टेकनलोज यह सब टेकनलोजी वाइज बिजनेस है, TCS जो company है, उसकी revenue है, वो पाकिस्तान के stock market exchange के revenue से भी जाद है, बहुत सारे देशों की GDP से भी जादा उसका revenue है, यह हम इस चीज को बारे में समझेंगी आगे, company बहुत सारी example है, fintech मतलब की finance with technology, finance with technology की बहुत सारी हम डैनिक जीव technology, एक टेक की company बहुत सारी है, एक टेक कमपनी में बाय जूस है, वेदानतु है, बहुत सारे दीर दीर आगे बढ़ रहे है, बहुत सारी चीज है, food tech industry में आप हम daily use करते हैं, आजकल हर सहरों में सब यह model आ चुका है, swigis, mato से लेके, online food order तक, यह सब technology-wise business है, इसको हम कैसे बीट कर सकते हैं, कैसे हम एप model में जा सकते हैं, कैसे हम franchise फ्रेंचैसी model में जा सकते हैं, कैसे हम website के थूरू, अपने बहुत सारे flipkart है, Amazon है, उन सब में कैसे 않के, from your company, besides go शरीजर से हम connection कैसे बीड कर से इसके बारे में देखेंगे connection जो होता है एक चीजों को दूसरे चीज से जोड़ना होता है connection मतलब कि अगर आप manufacturer है तो उसको distributor से जोड़ना अगर distributor है तो उसको retailer या फिर wholesaler से जोड़ना और अगर आपका normal shop है तो उसको customer से जोड़ना यह होता है connection connection हम कैसे strong connection हम कैसे build कर सकती इसके बारे में हम आगे बात करेंगे connection और distribution दोनों बहुत important चीज होता है अगर example के तोर पर हम देखेंगे अगर एक rice meal है rice meal के business में इसका कच्चा मल होता है धान धान जो है खेत से आता है खेत में अगर चावल लेट से होगेगा या फिर हो सकता है बारिश के कारण में फसल बरबाद हुआ हो या फिर कोई भी ऐसी समस्या हो सकती है हो सकता है किसान के पास में लाने के logistical problem के कारण में लेट हो गया हो तो अगर वो लेट से पहुंच रहा अभी उस चीज पर सकता है इसके बारे में सीखेंगे कि इसको हम और और कैसे अच्छे तरकime करेंगे इसको हम expert के बाद हम से सीखेंगे इसके इसको हम और जो इस इंटरस्टी से related है उन सभी लोगों के बारे में सीखेंगे क्या और कौन सी अच्छी technology को use करके और अच्छी कौन सी रणलिती को use करके हम इसको reduce कर सकेंगे साथी साथ मारे business में का दूसरा नाम है legislation legislation का मतलम होता है कानून लग के बारे में भी आगे दैखेंगे लोग के लिडियर लोग की से हम मिलेंगे और उन के बात में हम educate के माद्धियम से सीखेंगे हम अब जज्च के हो सके तो हम जज्च के कमेंट में बता सकते हैं हम आगे वीडियो किस चीज के बारे हम सोच रहे हैं कि हम फूड इंडिस्टी के बारे बताएंगे हमारे GDP का बारद असम्लो आट परसेंट और मूरस तीन से चार लाग करोड के बीच में का रेवेन्यू है जो फूड इंडर्स्टी समें से आता है फून इंडरस्टिस सिर्फ एक limited फून इंडरस्टिस नहीं है उसमें एगरी भी agriculture भी हो सकता है retail भी हो सकता है उसमें बहुत सारे चीजे होती है normal ठेले से लेकर बड़े restaurant तक सबी चीजे food इंडरस्टिस के अंदर में आती है हम हो सकते हैं आगे इसके उपर बना सकते हैं, हम आगे एगरिकल्चर के उपर बना सकते हैं, हम प्लास्टिक इंडर्स्टि के बारे में बना सकते हैं, हम चाहे तो टेक्स्टाइल इंडर्स्टि के बारे में बना सकते हैं, हम सेकेंड मार्केट के बारे में बना सकते हैं, आप मिले करके आएंगे और तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद